तो आपको बता रहे हैं, जहां पूरे देश में दशहरा मनाया जा रहा है तो इसी तरह उत्तर प्रदेश में भी दशहरा मनाया जा रहा है। और अब लखनऊ से खबर आपको बता देते हैं, जहां सीएम योगी ने ट्वीट कर प्रदेशवासियों को दशहरे की शुभकामनाएं दी है। धर्म व न्याय के महापर्व विजयदशमी पर उन्होंने बधाई दी है। तो श्रद्धालुओं को हार्दिक बधाई व ढेरों शुभकामनाएं उन्होंने लिखा है। यह महापर्व सबके अंतस में धर्म सत्य स्थापित करे, तो अच्छाई व न्याय की स्थापना के लिए अथाह प्रेरणा भरे। तो सीएम योगी से और इस पर विस्तार से जानकारी के साथ पवन हमारे साथ हमारे सहयोगी लखनऊ से लाइव जुड़ चुके हैं। तो पवन का रुख कर लेते हैं। पवन, आज दशहरा मनाया जा रहा है, सीएम योगी के क्या कुछ कार्यक्रम आज रहने वाले हैं?
जी प्रियंका, आज सीएम योगी गोरखपुर में वहां पर बतौर गोरख पीठाधीश्वर के पद से वो आज वहां पर एक शोभा यात्रा निकाली जाएगी। शाम को वो शोभा यात्रा निकलेगी और ये पूरी पूरे शहर में ये इसका कार्यक्रम लगा रहता है। पूरे शहर में ये शोभा यात्रा चलती है। इसी शोभा यात्रा के कार्यक्रम में वहाँ गोरक्ष मंदिर से गोरखपुर पीठाधीश्वर उस रथ से सवार होंगे और वो मानसरोवर वहाँ रामलीला मैदान पहुंचेगी, जहाँ पर वो राम, सीता और लक्ष्मण की आरती करेंगे। आरती करने के बाद ये रथ पूरी तरह शहर को घूमता हुआ फिर वापस जो है गोरखनाथ मंदिर में आएगा। यह परंपरा काफी पुरानी है, जब से ये गोरख पीठ जब से स्थापित हुई है, इस पीठ में यह विजयदशमी के दिन यह शोभा यात्रा परमानेंट निकाली जाती है। और इस शोभा यात्रा की सबसे बड़ी खासियत है कि यहाँ पर इस शोभा यात्रा में जाति, पंथ, मजहब सभी लोग को सब भुला करके सभी लोग उसमें शामिल होते हैं। हर आदमी इस शोभा यात्रा की जो है शोभा बढ़ाता है और गोरक्ष पीठाधीश्वर पर वहां पर जो है फूल और माला अर्पित करता है और उनका उनको प्रणाम करता है और पूजा अर्चना करता है। इसी के तहत आज वो दंडाधिकारी का भी रूप लेते हैं और दंडा दंडाधिकारी के रूप में जो संतों की समस्याएं होती है उसको सुनते हैं और वहां पर एक अदालत लगाते हैं जिसमें बहुत सारे ऐसे मामले होते हैं। जैसे माना जाता है कि गोरक्ष पीठाधीश्वर उस समय उनके सामने कोई झूठ नहीं बोलता है। तो यह जो परंपरा है यह काफी पुरानी परंपरा है और इस परंपरा को हमेशा से ये फॉलो करते हैं। जो भी वहां पे गोरक्ष पीठ का जो पीठाधीश्वर होता है वो इस परंपरा का निर्वहन करता है। आपको बता दें कि लगातार पिछले तीन दिन से मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ वहां पर पूजा अर्चना और पूरी तरह से उस पूजा अर्चना में लीन है। जिस कार्यक्रम में, जिस क्रम में आज विजयदशमी के दिन ये शोभा यात्रा निकाली जाएगी, इसी के तहत पूरे गोरखपुर क्षेत्र में, पूरे शहर में पूरी तरह से सभी लोग इस शोभा यात्रा का स्वागत करते हैं, इसके लिए इंतजार करते रहते हैं। जी प्रियंका।
आ, बिल्कुल पवन, और इस यात्रा के लिए किस तरह की तैयारियां की गई हैं और प्रशासन की तरफ से किस तरह सुरक्षा की व्यवस्थाएं?
देखिए, इससे पहले भी जब योगी आदित्यनाथ सांसद हुआ करते थे तब भी यह शोभा यात्रा निकलती थी। उस समय भी सुरक्षा के कड़े इंतजाम किए जाते थे। इसमें मंदिर के बहुत सारे ऐसे संत होते थे और बहुत सारे लोग वहाँ लोकल लोग होते थे जो उस सुरक्षा की व्यवस्था को देखते थे। लेकिन जब से मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री हुए हैं 2017 से, उसके बाद से जब भी ये शोभा यात्रा निकलती है तो पूरी तरह शासन प्रशासन की चौकसी लगी होती है और सुरक्षा का विशेष ध्यान दिया जाता है। कहीं से कोई जो है असुविधा या कोई दिक्कत ना होने पाए, इसको लेकर के प्रशासन पहले एक हफ्ते पहले से ही तैयारी में लग जाता है कि कहीं कोई दिक्कत ना हो और उसका प्लान पूरा तैयार होता है। उस प्लान के तहत ही ये शोभा यात्रा निकाली जाती है। इसमें पुलिस प्रशासन, पीएसी बहुत सारे ऐसे फोर्स लगाए जाते हैं जिससे कि इस शोभा यात्रा में कोई अड़चन ना आए और कहीं से कोई सुरक्षा की सेंध ना लगा पाए। इन सभी चीजों को लेकर वहां डीएम, एसपी, सभी जितने भी वहां पे उच्च अधिकारी हैं, इन सबको लेकर के पहले से ही बैठक और रणनीति तैयार करते हैं जिसको लेकर के शोभा यात्रा पूरी तरह सुगम और व्यवस्थित हो सके। इसको लेकर के वहां क्षेत्र के जो भी वरिष्ठ लोग हैं, जो भी चिन्हित लोग होते हैं, उनसे मीटिंग, व्यवस्था, बातचीत करके उस मामले को सुगम बनाना और उस रास्ते में किस तरह से वो रोड प्लान है, मैप प्लान है, उस मैप प्लान के तहत ही इनके पूरे कार्यक्रम को सुनिश्चित किया जाता है जिससे कि इस शोभा यात्रा को काफी भव्य और अच्छा बनाया जा सके। जी
हाँ बिल्कुल पवन, यानी ये कह सकते हैं कि पुरानी परंपरा का आज भी यहाँ पर निर्वहन किया जा रहा है। फिलहाल शुक्रिया आपका तमाम जानकारियों के लिए।